दोस्तों, जैसा आप जानते हैं कि कोरोना वायरस का कहर दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, जिसके कारण यहां पर lockdown 4.0 की शुरुआत हुई, जो कि 31 मई तक होने वाला है। अब दोस्तों, आपके मन में सवाल होगा कि क्या यहां lockdown 4.0 उसके बाद ही बढ़ने वाला है, यानी दोस्तों lockdown 5.0 भी लगने वाला है, तो उसके बारे में आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूं। क्या 31 मई के बाद भी लॉकडाउन बढ़ने वाला है, और साथ ही साथ आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखना। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हो तो आपको जो यहाँ पर सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा। यानी दोस्तों लॉकडाउन को आगे बढ़ा दिया जाएगा, यानी 31 मई के बाद भी होगा या फिर नहीं। इस वीडियो को देखने के बाद आपके पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा आप जानते हैं, जब लॉकडाउन की शुरुआत हुई थी, यानी दोस्तों जब मार्च में लॉकडाउन लगा था, तो उसके बाद अगर आपको याद होगा तो उस समय आपको किसी भी प्रकार की छूट नहीं मिली थी। यानी दोस्तों लॉकडाउन 2 में भी आपको किसी भी प्रकार की छूट नहीं मिली थी। बात करें लॉकडाउन 3 में तो उस उसमें आपको कुछ छूट देखने को मिली थी, और बात करें लॉकडाउन 4 में तो आपको बहुत ज़्यादा छूट देखने को मिली है। अब बात करते हैं दोस्तों की जिस तरीके से दिल्ली में, अगर आपको पता ही होगा, दिल्ली में बहुत ज़्यादा छूट देखने को मिली है। यानी दोस्तों कोई भी यहाँ पर मार्केटिंग यानी कोई भी शॉप है, या फिर हम बात करें ऑनलाइन शॉपिंग की, तो आप कर सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पर बहुत अच्छी छूट देखने को मिली है। यानी दोस्तों लॉकडाउन के बावजूद भी आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा छूट देखने को मिली है। और दोस्तों इसके साथ साथ बात करें रेलवे स्टेशन की, तो यहाँ पर 1 जून से स्टार्ट हो चुका है। यानी दोस्तों 1 जून से 200 नई ट्रेनें चलाई जाएगी। जो कि बात करें रेलवे के टिकट की, तो आपको आईआरसीटीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा और वहां से आप ऑनलाइन टिकट बुकिंग कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, 1 जून से पूरी तरह से रेलवे खुल चुका है और ट्रेनों को चालू कर दिया गया है। और बात करें बस सेवाओं की, तो आपको पता ही होगा बहुत सारे शहरों में बस सेवा भी खुली जा चुकी है। यानी दोस्तों बात करें अगर आप बस यात्रा करना चाहते हैं तो उसमें आपको 50% यानी दोस्तों किसी भी बस में 50% सवारी बैठ सकते हैं। दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं कि अब Lockdown Extend नहीं होगा, जिस तरह से यहाँ पे हवाई सेवा, रेल सेवा, बस सेवाएं, कार सेवाएं शुरू हो चुकी है, इस तरीके से सभी सेवाएं लगभग शुरू हो चुकी है। बता दूं कि 31 मई के बाद लॉकडाउन आगे नहीं बढ़ेगा दोस्तों, अभी तक ये ऑफिशियल नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों सभी को यही लगता है दोस्तों कि आगे लॉकडाउन नहीं बढ़ेगा, क्योंकि आप सभी को पता है इतनी सारी सेवाएं खुल चुकी है। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।